So hi everyone, welcome back to JK exam cracker, तो यहाँ पे यह वाले lecture में हम देखेंगे ecological interaction या फिर biological interaction, clear? तो यह रहेगा हमारा lecture number 6 यहाँ पे regarding environment, ecology and biodiversity series, clear? तो यहाँ पे हम देखेंगे ecological interaction होता है क्या है? तो देखिए एक ecology में या फिर environment में जो different species होते हैं, या फिर different organisms होते हैं, वो एक दूसरे पे क्या होते हैं? dependent होते हैं या फिर interdependent, यानि कि वो अकेले survive नहीं कर पाएंगे, कौन different organisms, like हम है humans, हम humans different plants पे dependent है, different animals पे dependent है, for food वागेरा, clear? तो यह चीज़ें जहाँ पे जो different species है, organism है, वो एक दूसरे पे dependent है, तो यह जिसको lead करता है, यह lead करता है interaction को, यानि कि जितने भी organism है, वो रहते हैं, matrix form है, यानि कि एक दूसरे पे dependent, और वो अकेले survive नहीं कर पाएंगे, clear? तो यही होता है, ecological interaction, अब जो interaction होते हैं, यह manly दो type के होते हैं, जनरली यहाँ पे आपको दो type के question पूछे जाएंगे, एक तो यह जो आपको यहाँ पे table में दिख रहा है, यह वाला portion, यह आपसे पूछा जाएगा, आपको बोला जाएगा कि predation में क्या होता है, positive, negative, paracitism में क्या होता है, positive, negative, तो यह आपसे पूछा जाएगा, clear? अभी हम देखेंगे कि यह क्या होता है, and then आपसे जितने भी यहाँ पे species हैं, या फिर organism हैं, उनकी example आपसे डायरेक्ट पूछी जाएगी, कि यह वाला जो organism है, यह किस interaction में आएगा, clear? तो यह चीज़ें आपको याद रखनी है, काफी important है, डायरेक्ट यहाँ से question पूछे हम कहते हैं, देखें, पहले हम यहाँ पे science को समझते हैं, यहाँ पे आपको तीन sign मिलेंगे, positive, negative, and zero, positive meaning यहाँ पे benefit, positive meaning benefit, minus, यहाँ फिर negative meaning यहाँ यहाँ गाटा, यहाँ यहाँ पे disadvantage, यहाँ पे कुछ negative impact, neutral, zero यहाँ यहाँ पे meaning neutral, zero का meaning यहाँ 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 positive जो भी होगा, वो क्या होगा, वो benefit होगा, negative में जो भी होगा, उसका क्या होगा, negative impact होगा उस पे, zero जिसको भी होगा, वो होगा neutral, तो ये तीन चीज़ें आपको याद रखनी है, आप देखिए, दो type आते हैं, एक होता है positive interaction, दूसरा होता है negative interaction, positive में आपको manly, क्या यान कि यहाँ पे है एक species, A, और दूसरा species यहाँ पे B, तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे दूनों species जो है, वो या तो दूनों में एक benefited होगा, या फिर दूनों के दूनों यहाँ पे benefited होगे, तो यहाँ पे negative नहीं आएगा, कहाँ पे positive interaction में, clear यहाँ आपको याद कुमेंसलिसम में positive zero, यहाँ की एक का फाइदा दूसरे पे ना फाइदा ना गाटा, photocoperation में दूनों का फाइदा होता है, clear, अब difference चाहे mutualism and photocoperation में, जो photocoperation होता है, it is non-obligatory, and जो mutualism होता है, it is obligatory, obligatory meaning, यहाँ पे दो species जो होगे, या फिर दो organism जो होगे, वो एक दूसरे के बगेर, survive नहीं कर पाइँगे, कहाँ पे, mutualism है, इसलिए हम इसको बोलते हैं, यह होती है, obligatory, क्या होती है, obligatory, आगे जाकर हम देखेंगे, negative interaction में आपको मिलींगे, चार, predation, तो negative में, at least आपको negative में, एक organism तो मिलेगा ही, तो यह है A organism, यह है B, तो predation में क्या होता है, एक positive and दूसरा negative, एंकि A का फाइदा, दूसरे का घाटा, paracitism है, again यही, then commensalism, commensalism में, दूनू का क्या होता है, यहाँ पे competition, competition में क्या होता है, दूनू का यहाँ पे क्या होता है, गाटा होता है, amensalism में A का घाटा, एंक दूसरा जो होता है, वो neutral में होता है, तो यह आपक क्या है mutualism की वो interaction जहां पर दूनू species का यहां दूनू organisms का है दूनू organisms का क्या हो रहा है यहां पर फाइदा हो रहा है इनकी positive positive यह होता है obligatory, obligatory meaning यहां पर जो दो species है A and B यह एक दूसरे के बागेर सरवायों नहीं कर पाएंगे typical example जो आपको याद रखने है लाइकन, rhizobium, mycorrhizia अब लाइकन जो होती है आपसे पूशा जाएगा कि लाइकन गिनके बीच association होती है तो यह होती है between algae and fungi correct and यह किसमें आता है यह आता है mutualism है यहां पर जो algae and fungi दूनूं का फाइदा होता है and इस association को हम बोलते हैं then rhizobium, rhizobium forming nodules in the leguminous in roots of leguminous plants तो देखिए यहां पर rhizobium bacteria जो कि कहां पर रहते हैं leguminous plants, leguminous plants आपको बोला जाएगा कि यहां पर कौन सी example है direct आप से पूचा जाएगा तो जो P plant होते हैं वो क्या होते हैं leguminous plants तो यहां पर भी जो relationship होता है दूनूं का तो वो क्या होता है दूनूं यहां पर benefited होते हैं next is mycoresia, अब mycoresia क्या है, mycoresia है relationship या interaction between इनके बीच में fungi and roots का fire plant, fungi और roots का fire plant के बीच में जो interaction होता है उसको हम बोलते हैं mycoresia and यहां पर दूनूं का फाइदा होता है next is photocoperation, photocoperation positive positive यहां की दूनूं का benefit यहां पर and non-obligatory यहां की यहां पर necessity condition नहीं है की दूनूं जिन्दा रहने चाहिए clear तो यह है non-obligatory typical example हर्मित क्रैब and cnum clear यह हर्मित क्रैब यहां पर and यह रहता है किसके पास यहां पर cnum के पास and यहां पर क्या होता है दूनूं का benefit होता है next is commensalism clear अब commensalism में क्या होता है commensalism में positive negative positive zero यह है definition यहां पर यहां की एक का फाइदा दूसरा यहां पर neutral clear तो पहले दो में क्या हो रहा था mutualism में and photocoperation में वहां पर दूनूं का फाइदा हो रहा था बट यहां पे एक फाइदा होगा और दूसरा जो होगा उस पे ना तो bad impact होगा ना ही फाइदा यान कि वो neutral रहेगा टिपिकल एक्जांपल है एपिफाइट्स एपिफाइट्स लाइक और्चिड बूमलेड जो कि किन पे ग्रो करते हैं प्लाइट्स पे देखिए यहां पे एपिफाइट्स जो कि किन पे लाइक और्चिड बूमलेड जो कि किन पे ग्रो करते हैं ब्रांच शाफ ट्रीज तो इनको क्या होता है जो एपिफाइट्स यहां पे हैं तो यह होते हैं positive clear यहन कि इनको फाइदा होता है क्योंकि यह किन पे ग्रो करते है plant trees पे then जो tree है ना इस पे ना तो फाइदा होता है ना गाटा होता है यहन कि यह neutral होता है zero clear यह चीज़ें आपको याद रहिए next tree is orchard and mango tree clear orchard and mango tree अगर हम यहाँ पे orchard and mango tree की बात करें जो यहाँ पे देखें यहाँ यहाँ पे यह जो mango tree है ना इस पे क्या grow करें है orchard clear तो यह जो orchard है ना अगर यह नीचे रहते है ना तो इनका competition होता over plants के साथ clear तो यह यहाँ पे grow नहीं कर बाते इसलिए जब यह mango tree के ऊपर रहते हैं तो इनको फाइदा होता है and mango tree जो है इसको ना तो फाइदा होता है ना गाटा है यह जिरो में next is lyanas अब lyanas क्या होते हैं यह होते हैं vascular plants rooted in ground कुछ यह आपको देखेंगे clear तो यह क्या करते हैं यह अपनी erection को maintain करते हैं with the help of a tree clear and यह grow करते हैं टाल किसके लिए sunlight के लिए यह टाल grow करते हैं clear तो इनको क्या होता है फाइदा and जो tree होता है यहां पे उसको क्या होता है वो होता है neutral में याद रखना है again आपको next typical example here is interaction between sea and clown fish तो यह है clown fish तो यह जो fish है ना जब इसके उपर जो बड़ी fishes है like whale होगी वो हमला करती है तो यह कहां पे आती है यह रहती है किन में यहां पे sea animal में तो जो sea animal है तो इनको ना फाइदा ना गाटा तो zero and यह जो clown fish है इसको होता है फाइदा तो I hope आपको commensalism भी अच्छे से समझ में आया होगा यह जो example है यह आपको यहां पे रटा मारनी है क्योंकि यह कुछ biological type data यहां पे है तो इसमें आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं यह example आपको याद रखनी ही रखनी है next is negative interaction तो negative interaction में at least एक species A और B यहाँ पे क्या होगा यहाँ पे at least negative में होगा clear पहला example यहाँ पे amensalism clear अब देखिए, immenseillism में क्या होता है? यहां पे एक अफ गाटा होता है और दूसरा जो होता है, वो किसमे होता है? वो neutral रहता है, clear typical example here is, जो अलगे होते हैं, clear, जो अलगे होते हैं तो यहां पे होता क्या है actual में, यहां पे inhibition होता है क्या होता है? inhibition by release of different chemicals, उनको हम बोलते हैं yellow chemicals, देखिए यहां पे यहां पे किसी pond में अलगे, clear तो यह क्या करते हैं? यह release करते हैं, कुछ chemical और इन chemical के कारण जो इनके आसपास, जितने भी species होंगे, like fishes के तो यह दूर जाते हैं, यह क्या जाते हैं? दूर जाते हैं, clear तो कभी कबार इनकी death भी होती है clear, कभी कबार यह जो organism है, इनकी death होती है तो यह होता है emotionalism, तो देखिए यहां पे जो blue green अलगे हैं ना इनका फाइदा हुआ ना इनका गाटा, यह रहे neutral, clear क्योंकि इन्होंने किन को बगाया, fishes को बगाया by releasing, chemicals, clear अब जो fishes यहां पे बागे ना इनकी death भी हो सकती है, तो इनका क्या होता है, यहां पे इनका गाटा होता है यहां कि यह है negative है, यह आपको याद रखना है यह है negative है, तो यही कहलाता है emotionalism, clear next is competition अब देखिए competition competition जो होता है, यहां पे दूनों का क्या होता है, यहां पे दूनों का गाटा होता है and generally जो competition होगा वो या तो food के लिए होगा या फिर shelter के लिए होगा या फिर mate के लिए होगा, या फिर for reproduction, clear, अब जो competition होते हैं, generally दो type के होते हैं interspecific and interspecific clear interspecific and दूसरा यहां पर interspecific अब देखिए पहला interspecific interspecific competition जो होता है यह होता है the competition for food या other resource between organisms of two or more species like यहां पर आपको दिख रहा है कि इनके बीच यहां पर lion and elephant इनके बीच जो competition है it is interspecific क्योंकि two or more species यहां कि different species यहां पर इनवालो होते हैं clear यह आपको याद रखने हैं अब यहां पर क्या होता है यहां पर दूनों का क्या होता है यहां पर दूनों का गाटा होता है क्योंकि कभी यहां पर lion की death होगी या फिर कभी यहां पर elephant की death होगी clear तो number of species involved यहां पर two or more clear competition for matting यहां पर आपको नहीं देखेगा क्योंकि lion और tiger, lion और elephant कभी आपस में matting नहीं करेंगे clear next is intraspecific, intraspecific आपको देखेगा competition between same organisms या फिर between same species like दो कुते हैं यहां पर किस के लिए लड़ रहे हैं हड़ी के लिए लड़ रहे है clear तो यहां पर one species यहां पर two or more species and यहां पर आपको competition देखेगा for matting भी clear जहां पर एक ही type के species होंगे दो कुते यह matting के लिए भी यहां फिर reproduction के लिए भी यह क्या करेंगे यहां पर fight करेंगे I hope आपको समझ में आया होगा and इसी के related gas ने एक यहां पर principle दिया है या फिर ला दिया अब यह क्या कहता है यह कहता है two or more species with closely similar niche requirement दो species अगर उनकी similar niche requirement होंगी clear cannot exist definitely in the same area as soon or later they come into competition यहां कि अगर A species है और B दुनों की requirement क्या है same and यह एक ही जगा रहते हैं क्या रहते हैं एक ही जगा दुनों की requirement क्या है same clear तो यहां पर food के लिए requirement है shelter clear requirement तो यह क्या करेंगे आपस में यह आपस में लड़ींगे clear आपस में क्या करेंगे लड़ींगे क्योंकि यहां पे एक ही सरवायो कर पाएगा क्योंकि जो दूसरा है उसको यहां पे in short यहां पे मरना होगा clear and जो यहां पे more stronger होगा वही सरवायो कर पाएगा कहां पे जहा यहाँ पे गयालोपे बेस ऐक्स इनने आइ-लेंड में आपको तो मिलींगे तो इनका यह हुए एक्स्टिंक क्या हुए एक्स्टिक, यheinक यह गायब हुए, गायब क्यूए जब यहां पे गोट को इंट्रोडियूस्स्ट तो यह जो डौता इस थे, इनकी क्या हुई, इनकी यह जो goat and toties थे यहाँ पे, इनकी जो requirement थी वो same थी, for food वगेरा यहाँ पे clear, तो दीरे दीरे जो goats थी न, इन्होंने ज़्यादा food खाया तो इनके लिए कुछ बचाया ही नहीं तो इनकी क्या हुई, death हुई, clear तो यह है typical example यहाँ पे next is parasitism, parasitism यहाँ पे positive, negative, यहाँ की a का फाइदा and दूसरे का गाटा and जिसका फाइदा होता है उसको हम बोलते है parasite and जिसका गाटा होता है उसको हम बोलते है host, clear अब यह जो parasites हैं, they can enter, यहाँ देखे है reach host through many ways, like contaminated food हो गया, water हो गया, animal bites यह फिर direct entry, clear, typical example है, malarial parasites, जो कि किसे थूँ आता है mosquito की biting के थूँ आता है, clear अब यह जो parasites हैं, इनके different types हैं यहाँ पे आपको तीन important याद रखने है और भी type है, बट यह तीन काफी important है one is endoparasite, then ectoparasite, then hyperparasite, endoparasite क्या है, अगर यह कोई species है clear, या फिर कोई organism है अगर इस पे parasite आई ना वो इसके अंदर जाती है, क्या जाती है इसके अंदर, याँ कि इसकी body में रहती है clear, तो वो होती है, indoor याँ कि inside, याँ कि living in the body of host like tevrum होगे, actoparasite में क्या होता है, actoparasite में यहाँ पे कोई भी parasite जो आती है, वो surface पे रहती है याँ कि यहाँ पे रहेगी, याँ कि वो inside नहीं जाएगी, clear, याँ कि living on the surface of host, like जो head loose होते है कहाँ पे humans में, वो भी क्या होते है actoparasite, क्योंकि वो कहाँ पे रहते है जो human head होता है, वहाँ पे रहते है clear, then cascuta, जो एक parasite यह भी क्या है, actoparasite next is hyperparasite, hyperparasite क्या होती है, यहाँ पे एक parasite है इसके उपर एक और parasite रहती है यहाँ कि parasite living on another parasite तो यह क्यालाता है, hyperparasite typical example is, pasteurial pestis, जो की कहाँ पे है जो की actoparasite है, आप rat यह आपको याद रखने है, यह direct पूशे जाते है, next here is predation अब predation क्या होता है, predation में भी positive and negative होता है होता क्या है, यह जो predator होता है, यह positive में होता है यह इसका benefit होता है, यह catch करता है पहले pre को, यानिकि शुकार को, फिर उसको kill करता है, यानिकि जो pre होगा, वो क्या होगा, negative है यानिकि उसका गाटा होगा, main difference between, यहाँ पे हमने देखा था parasitism है, देखिए positive negative, अब main difference क्या है, between predation and parasitism, clear predation and parasitism, जो parasitism था, वहाँ पे भी positive negative, predation में भी positive negative, तो यह है similarity, अब difference क्या है, जो parasitism है यहाँ पे दूसरे organism की death नहीं होती है, क्या death नहीं होती है, clear, but predation में क्या होता, यहाँ पे death होती है, दूसरे organism की, clear तो जितने भी animal होते हैं, वो mainly क्या होते हैं, predator and कुछ carnivor plants जो होते हैं, वो भी क्या होते हैं, वो भी होते हैं, predator जिनको हम फेकते हैं या फिर जो डेड़ प्लांट्स होते हैं डेड़ अनिमल्स होते हैं जब इनको हम बाहर फेकते हैं या फिर किसी जंगल में फेकते हैं तो ये जो सिकेवेंजर्स होते हैं ये आते हैं एंड इनको क्या खाते हैं ये जो सिकेवेंजिंग है ये क्या करती है provide different scavengers या फिर different organism फूट and फाइदा क्या होता है जब आपने यहाँ पे कोई organism फैंका या फिर कोई species फैंका या फिर कोई जानवर फैंका जब आओगे ना इन्होंने उसको खाया होगा यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं मिलेगा तो environmental जो होता है यहाँ पे क्या होती है जो space होती है वो clear होती है next जो wastage of food होता है वो भी prevent होता है I hope आपको समझ में आया होगा next है यह वाले topic related कुछ आये हुए important MCQs पहला question यहाँ पे the relation between algae and fungi हमने देखा तो वो क्या show करते हैं वो show करते हैं symbiosis relation clear यह विर हम बोलते हैं mutualism competition for light nutrients and space is more severe between तो competition light के लिए nutrients से लिए space से लिए कहाँ पे option A closely related organism growing in different niche no closely related organism growing in same niche तो बिलकुल यहाँ पे correct रहेगा next a mutually benefited association necessary for survival of both partners यहाँ की दूनों पार्टनर से लिए जो दूनों पार्टनर का survival है वहाँ पे important है यहाँ की दूनों का होना यहाँ पे important है तो वह आपने कहाँ पे देखा था mutualism में या फिर symbiose में देखा था जो की obligatory है next यह positive sign is assigned to beneficial interaction यहाँ की benefit negative के से लिए determinant के लिए zero के से लिए neutron के लिए then आपको बोलना है positive negative positive negative आपने दो जगे देखा था एक देखा था parasitism में दूसरा देखा था predation में तो यहाँ पे क्या option रहेगा parasitism clear then mycorrhizia are the example तो mycorrhizia जो है वो होते हैं example किसके mutualism के next question the exchange tension of abingdon to ties in gallopagus island is an example आप तो इनका extinction यह extinct हुए है क्यों है जब यहाँ पे goat को लाया गया तो वो क्या interaction होता है वो होता है competition clear the principle of competitive exclusion was started by तो किस ने दिया तो वो दिया था गास ने an association between two individuals or populations where both are benefited and where neither can survive without each other यहन की obligatory की बात हो रही है and दून का benefit वो कहाँ पे होता है भाई वो होता है mutualism में clear वो होता है mutualism में next एफिना मिना वायर पैरसाइट पैरसाइट इस दियम सेलोज इस नोन है यहन की एक पैरसाइट दूसरे पैरसाइट पे रहती है तो उसको क्या हम बोलते हैं उसको हम बोलते हैं hyperparasytism next the interaction वायर वन स्पिशीज इस बैनिफिटेट and the other is neither benefited nor harmer तो यह कहां पे होता है यहन की एक फाइदा दूसरा जो है उसको ना फाइदा हो रहा है ना गाटा हो रहा है तो यह होता है कमेंसिलिजम में clear next when both partner here components are affected negatively the nature of interaction is जब दूनों का क्या हो जब दूनों का गाटा हो तो negative negative तो वो कहां पे होता है जब deadly competition हो clear last question here tapeworm is an example of तो tapeworm मैंने आपको mention किया तो यह है example of क्या indo-parasite clear ecto भी हमने देखा hyperparasite भी हमने देखा I hope आपने यहाँ पे notes जो है वो maintain किये होंगे generally जितने भी example यहाँ पे मैंने mention की काफी important है याद रखिए गा तो चलिए अपने lecture को यही end करींगे मिलिंगे next lecture में till then take care bye bye